सेक्स अटेश्मेंट और ब्रेक अप को कैसे हैंडल करें इसके बारे में आज बातचीत करते हैं मेडिकल कॉलेज में एक लड़की पढ रही है और वह लड़की मेरे पास में आई थर्ड यह में लड़की है और बहुत ही डिपरेस्ट, नर्वस, साइड, रोना चालू कर दिया बहुत दूर से आई भी थी दूसरे state से आई भी है और वो यहाँ hosnes में रह रही है और उसको भी यह problem हो गया कि एक लड़का उसकी college का जो fourth year में उसके साथ में उसका उसकी दोस्ती हो गई थी उसका attachment हो गया उसका physical relationship हो गया और अभी वो लड़का और कोई लड़की के साथ में इन्वाल हो गया अब इसको जाए में मालूम पड़ा तो उसको बहुत धक्का लग गया और एकदम वो nervous, repress हो गई और अभी suicide के विचार आ रहे कुछ पढ़ाई में मन नहीं बार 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 वही विचार आ रहे बार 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 उसके बारे में सोच रही है वो तो लड़का मज़े कर रहा है लड़की के साथ में और ये अपना सब बं करके पढ़ाई बं करके खाना पिना छोड़ और बैठी वही है कि अभी क्या करना है करके बार बार वो लड़की की याद आती है, जित्ते बार वो लड़की की याद करती है, उसका ज्यादा होता है कि नई दो कि चलेगा है मेरे हाथ से, उतना ज्यादा उसका विचाराते है, और वो बहुत ज्यादा इस्तः हो चुके है, यह problem निए लड़की का नहीं है तो problem काफी सारे लड़कीöं के है और लड़के की भी है जब मैं लड़की बोल रहा हूँ तो आपने समझ जाना है लड़कों के भी है problem है जब कोई लड़की छोड़ जाती है क्या होता है कि लड़के लड़कियां अपना उद्देश लेके अपना गोल लेके कॉलेज में जाते हैं और अभी अभी उमर ऐसी होती कि जो हर्मोनल चैन्जे से वो चुपने बैठने जाते हैं और उसमें फिर सेक्ष्वल अट्रेक्शन नैचरल हो जाता है अभी फेस्बूक, वाटसैप, यूट्यूब और अलग-अलग सोशल मेडिया जो है अलग-अलग जो प्लाटफार्म से जहां एक जुसे को मिलते रहते हैं और वहां दोस्ती बनते जाती है दोस्ती का जो कनवर्शन है वह आगे और फिजिकल रिलेशन्शिप और शादी के लिए फिर कसम खाना यहां तक चेले जाता है और फिर कोई रिलेशन्शिप स्टेबल रहेंगे ऐसा कुछ नहीं है और कोई मिल गया तो वह प्रेकफ हो जाता है और वह कहीं चले जाती है तभी ऐसे इसमें करना क्या है मैं अभी वह लड़की को यह बताया कि देखो आप अकॉला में आई अकॉला में आई तो आई क्यों आपको डॉक्टर बनना था अव्याच्त नहीं मुझे डॉक्टर बनके मेरा करियर बनाना था बहुत बनाना नाम करना था अब जो उसके लिए आप यहां आई आपको लामे उसके लिए मेडिकल कॉलेज में अड़्मिशन लिया क्या आपनी इसके लिए अभी लड़के के साथ में मैं अभी इन्वाल हो जाओं उसके साथ में इमोशली इन्वाल होके अभी मैं मेरा मतलब जिवन बरबात करूँ और वह भी छोड़के गया तो भी सुसाइड को इसके लिए आई हुई है तो एक फिजिकल रिलेशन्शिप के लिए क्या होता है कि लड़के लड़के फिजिकल रिलेशन्शिप में एक दूसरे के आ जाते है और जब फिजिकल रिलेशन्शिप में आते है तो बहुत ज्यादा डीप इन्वालमेंट हो जाता है और फिर एक दूसरे को छोड़ना इसा बोलता है मैं उनको पहले सवाल करता हूँ क्या उनकी फिजिकल रिलेशन्शिप हो चुकी है क्या और ज्यादा तर यह उसका जवाब मिलता है यहां वो फिजिकली इन्वाल थे है छोड़ नहीं सकते है तो एक फिजिकल रिलेशन्शिप के लिए देखो एक शारिक भूग है वो हरदम के लिए रहने वाली है बिल्कुल नहीं है यह शारिक भूग जो है वो तो एक रात के लिए होती रहती है दूसरे दिन फिल भूग लग जाती है सेख्स का वैसे है कि खाना खानी का मतलब पेट की भूग है तो सेख्स का वैसे हो कभी नहीं हटने वाली वो चलने वाली है तो फिर क्या उसके पीछे हमने अपना लाइब बरबात कर देना है क्या हमने हमारे जो गोल से हमारे जो लक्ष है हमारे उद्देश है उसको बाज़े में रखके क्या हमने हमारा पुरा बरबात करना के अटेश्मेंट में क्या होता है फिर एटेश्मेंट ह तो आपको छोड़ी दिया होंगा या फिर से वो फोन करती होंगी तभी ऐसे कि वो ने दोस्त के साथ में ने बॉइफ्रेंड के साथ में अभी वो तन्ग आ चुकिए ओधो तो टाइम पास करने के लिए हो सकते हैं कि आपको उसने फोन किया होंगा तो वो आपको गुमा रही हैं ऐसा नहीं कि फिस सिर्फ लड़के के लिए या लड़की के लिए तो अब यह को यह देखना है कि हमारा एक बड़ा गोल रहा बड़ा उदश है बड़ा परपस है तो वो फुल्फिल करने के लिए जो मुझे करना है करना चाए आप जब और एक्टिविटी कर रहे हैं जो भी कुछ कर रहे हैं, जहां भी, जिसके भी साथ में आप है, अपने आपको सवाल करो, कि मैं जो एक कृति कर रहा हूँ, जो एक्षिन ले रहा हूँ, क्या एक्षिन मेरे गोल के तरफ मुझे लेके जा रही है, क्या गोल से दूर लेके जा रही है, आपको उसका जवाब म चक्कर में आपका लाइफ आप खराब कर रहे हैं, आपका जीवन खराब कर रहे हैं, आपके जिन्दगी खराब कर रहे हैं, आपके गोई मत्टी में मिल जाएंगे, और आपका लाइफ बरवाद हो जाएंगा, कितने सारे बच्चे की मेडिकल में बहुत ताकत से बहुत पढ करना है और वो है कि भई मैंने कुछ तो भी लोगों के लिए करना है अपना करीयर करना है अपना लाइव अच्छा करना है तो फिर यह छोड़ी बात के ऊपर आप अटेश नहीं होना है तो सभी बच्चों को सभी कॉलेज के लड़कों को यह स्प्रेड करो ताकि लोगों में इसका awareness हो जाएंगा और वो एक अच्छे देश के नागरिक बन पाऊगे थैंकियू बेरी मुच